Hi everybody and welcome to all of you in the LAGAN BATCH. आज हम लोग हमारे ACID BASES AND SALT का लेक्चर नंबर सिक्स स्टार्ट करने वाले हैं एंड आज के लेक्चर में हम लोग कवर करेंगे chemicals form by COMMON SALT. Chemicals form by COMMON SALT के अंदर आज के लेक्चर में हम लोग कवर करेंगे COMMON SALT को जो कि है NaCl एंड हम लोग कवर करेंगे CAUSTIC SODA को या फिर सोडियम हाइड्रोक्साइड को जो कि है NaOH। अच्छा, तो फिर सभी इधर उधर देखना बंद कर दीजिए, अपने सामने एक पेन कॉपी और एनसीईआरटी बुक लेकर बैठ जाए। मैं हूँ शायन मजूमदार एंड आप देख रहे हैं studydiversity. So let's start our today's topic. चलिए तो फिर chemicals form by COMMON SALT में से पहले हम COMMON SALT के बारे में ही दो बातें जान लेते हैं। तो फिर सभी कॉपी में हेडिंग दे लीजिए COMMON SALT. देखिए COMMON SALT नेचर में सॉलिड फॉर्म में एक मिनरल के रूप में पाया जाता है जिसे हम प्यार से बोलते हैं rock salt. COMMON SALT nature में एक मिनरल के रूप में सॉलिडिफाइड फॉर्म में पाया जाता है जिसे हम बोलते हैं रॉक सॉल्ट। तो फिर हम लोग लिख सकते हैं occur in nature in solid form as a mineral known as rock salt. तो फिर जो हमारा COMMON SALT है जो कि है NaCl, हमारा जो COMMON SALT है वो उसे हम लोग एक नेचर में एक मिनरल पाया जाता है जो कि है रॉक सॉल्ट, उसमें से एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। अभी देख लीजिए रॉक सॉल्ट का जो कलर है, रॉक सॉल्ट के क्रिस्टल का जो कलर होता है वो ब्राउन होता है। पर आप लोग अक्सर नोटिस किए होंगे कि आपके घर में जो टेबल सॉल्ट यूज होता है, आपके घर में जो कुकिंग में जो टेबल सॉल्ट यूज होता है वो व्हाइट कलर का होता है, पर रॉक सॉल्ट का कलर अभी तो आपने बोला भैया ब्राउन होता है। तो फिर मैंने अभी अभी बोला आपको कि रॉक सॉल्ट एक मिनरल है जिससे ही हम लोग उस टेबल सॉल्ट या फिर COMMON SALT को एक्सट्रैक्ट करते हैं। तो फिर इसका कलर ब्राउन है भैया एंड इसका कलर व्हाइट क्यों है? क्योंकि रॉक सॉल्ट में बहुत सारा इंप्योरिटीज प्रेजेंट रहता है। Due to these impurities the colour of the crystal of the rock salt become brownish. हम लोग लिख सकते हैं color of rock salt crystal are brown due to presence of impurities. तो फिर the color of the rock salt crystal is brown due to presence of impurities in it. अच्छा, अभी सपोज आप लोग मान लीजिए एक जगह पर पूरा सी वाटर था, एक जगह पर हमारे पास पूरा समुंदर का पानी एक नेचुरल रीजन में था। अभी सूर्यदेव के कठोर प्रकोप से सूर्यदेव ने अपना कठोर प्रकोप दिखाया एंड यहाँ का सारा जो सी वाटर था वो इवापोरेटेड हो गया। यहाँ पर जो सारा जो सी वाटर था वो पूरा का पूरा इवापोरेटेड हो गया, पूरा का पूरा सूख गया सूर्यदेव के कठोर प्रकोप से या फिर कोई भी नेचुरल रीजन के वजह से यहाँ का सारा जो सी वाटर था वो सूख गया या फिर एवापोरेटेड हो गया। तो फिर यहाँ पर क्या पाया जाता है, यहाँ पर हम लोगों को मिलेगा बीड्स ऑफ रॉक सॉल्ट। हम लोगों को बीड्स ऑफ रॉक सॉल्ट मिल जाएगा। बीड्स ऑफ रॉक सॉल्ट मतलब रॉक सॉल्ट का, रॉक सॉल्ट के क्रिस्टल का एक मोटा लेयर हमें bottom most portion of the earth में मिल जाएगा। समुद्र के पूरा बॉटम मोस्ट रीजन में हमें एक मोटा लेयर ऑफ रॉक सॉल्ट का मिल जाएगा। तो फिर हम लोग बोल सकते हैं we get beads of rock salt या फिर beads of rock salt are obtained when the sea water get dried up. Beads of rock salt are obtained when the sea water get dried up. And हम लोग रॉक सॉल्ट को कोल माइनिंग की तरह भी एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। Rock salt can also be mined like coal, like coal. तो फिर अर्थ में कुछ ऐसे स्पेसिफिक रीजन है जहां पर हम माइनिंग करके या फिर जहां पर हम डिगिंग करके रॉक सॉल्ट को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं या फिर उस पर्टिकुलर रीजन में हमें रॉक सॉल्ट मिल जाएगा। चलिए हम लोग अभी COMMON SALT का प्रिपरेशन का प्रोसीड्योर जान लेते हैं। COMMON SALT का प्रिपरेशन हम लोग कैसे कर सकते हैं उसको जान लेंगे। प्रिपरेशन, आप सभी लोगों ने अपने वैकेशन के टाइम में कभी ना कभी सी बीचेस तो विजिट किए ही होंगे। वहाँ पर क्या होता है, समुद्र के पानी में नहाते वक्त हम सभी लोगों के साथ देखिए ये हुआ है, समुद्र के पानी में नहाते वक्त थोड़ा लिटिल अमाउंट ऑफ समुद्र का जो खारा पानी है वो हमारे मुंह में चला जाता है। तो फिर वो कैसा टेस्ट करता है बताइए? वो बहुत गंदी तरह से सॉल्टी टेस्ट करता है, वो बहुत मतलब बहुत सॉल्टी टेस्ट करता है। वो अभी सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि समुद्र का जो पानी है वो सॉल्टी क्यों टेस्ट करता है? समुंदर का जो पानी है वो सॉल्टी क्यों टेस्ट करता है? क्योंकि देख लीजिए समुंदर के पानी में, सी वाटर में massive amount of COMMON SALT dissolve form में प्रेजेंट रहता है। वहाँ पर मैसिव अमाउंट ऑफ जो COMMON SALT है वो डिसॉल्व फॉर्म में प्रेजेंट रहता है। अगर सी वाटर में COMMON SALT डिसॉल्व फॉर्म में प्रेजेंट है तो फिर अगर हम एक पतीले में सी वाटर को लिए, उसको हम लोग गैस या फिर कोई भी चूल्हे में बैठा दिए हीट करने के लिए, तो फिर जो उसका वाटर पार्ट है, सी वाटर का जो वाटर पार्ट है वो इवापोरेटेड हो जाएगा। सी वाटर में जो उसका वाटर पोर्शन है वो इवापोरेटेड हो जाएगा, गैसेस फॉर्म में कन्वर्टेड हो जाएगा। एंड वहां पर जो COMMON SALT या फिर जो नमक या फिर NaCl जो प्रेजेंट होगा वो क्या होगा, वो हमें प्रेसिपिटेट फॉर्म में मिल जाएगा। तो फिर हम लोग प्रिपरेशन के पहले पॉइंट में लिख सकते हैं we can get COMMON SALT by, या फिर we can extract COMMON SALT by evaporation of sea water, by evaporation of sea water. अच्छा, by evaporation of sea water. Again हम लोग लैब में भी COMMON SALT को बना सकते हैं। लैब में हम लोग COMMON SALT को कैसे बना सकते हैं? लैब में हम अगर हम लोग hydrochloric acid and sodium hydroxide को एक साथ रिएक्ट कर दे तो फिर हमें COMMON SALT मिल जाएगा। लैब में, लैब में अगर हम लोग sodium hydroxide and hydrochloric acid को एक साथ रिएक्ट कर दे तो हमें COMMON SALT प्लस वाटर मिल जाएगा। यह है हमारा COMMON SALT. चलिए अभी COMMON SALT का कुछ यूजेस भी जान लेते हैं। हेडिंग दे लीजिए यूजेस। पहला यूज तो आप सभी लोगों को पता ही होगा कि COMMON SALT हम लोग टेबल सॉल्ट के रूप में यूज करते हैं। हम लोग खाने में टेबल सॉल्ट के रूप में COMMON SALT को यूज कर सकते हैं। Used for making table salt. फिर it is used for making baking soda. Then it is used for making sodium hydroxide या फिर CAUSTIC SODA भी बोल सकते हैं, CAUSTIC SODA ही लिख देता हूं। फिर it is used for making bleaching powder. फिर it is used for making and it is used for making washing soda, washing powder Nirma, it is used for making washing soda. चलिए अभी आप लोग इतना जल्दी से लिख लीजिए, मैंने COMMON SALT के बारे में आपको सारा इंफॉर्मेशन दे दिया है जो भी आपके एनसीईआरटी बुक में था। इसको पहले जल्दी से लिख लीजिए, फिर हम लोग हमारे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ मूव ऑन कर जाएंगे। इसको पहले जल्दी से लिख लीजिए। चलिए आई होप अभी तक आप लोगों ने ये सारा चीज़ें नोट डाउन कर लिया होगा, तो फिर मैं इसे अभी मिटा देता हूँ।
देखिए, एक COMMON SALT के प्रिपरेशन याद रखने के लिए एक ट्रिक भी आपको बता देता हूँ। अमिताभ बच्चन का एक गाना है था, आपको याद है कि समुंदर में नहा के और भी नमकीन हो गई हो। तो फिर अमिताभ बच्चन जी ने क्या कहा था कि समुंदर के पानी में नहा के नमकीन हो गई हो, मतलब समुंदर के पानी में COMMON SALT डिसॉल्व रहता है। देखिए तब का गाना कितना साइंटिफिक होता था, पर अभी का गाना की बात तो आप लोग छोड़ ही दीजिए। तो फिर ये एक बहुत अच्छा ट्रिक है कि समुंदर के पानी में नहा के नमकीन क्यों हो गई हो, क्योंकि समुंदर के पानी में भैया COMMON SALT डिसॉल्व रहता है, समुंदर के पानी में COMMON SALT डिसॉल्व रहता है, इसलिए नमकीन हो गई हो। चलिए अभी हम लोग हमारे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ मूव ऑन कर लेते हैं, जो कि है सोडियम हाइड्रोक्साइड या फिर CAUSTIC SODA। सभी हेडिंग दे लीजिए सोडियम हाइड्रोक्साइड। सोडियम हाइड्रोक्साइड को हम लोग CAUSTIC SODA भी बोलते हैं। सोडियम हाइड्रोक्साइड को हम लोग CAUSTIC SODA भी बोलते हैं। एंड सोडियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला तो आपको बच्चा बच्चा को पता होगा, आपको क्या, आप तो बड़े समझदार हो, पर बच्चों बच्चों को भी सोडियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला पता है। चलिए अभी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड का प्रिपरेशन। सोडियम हाइड्रोक्साइड को हम लोग प्रिपेयर कैसे कर सकते हैं। देखिए, aqueous solution of sodium chloride, aqueous solution of sodium chloride को हम लोग ब्राइन बोलते हैं। अगर हम लोग ब्राइन सॉल्यूशन का इलेक्ट्रोलाइसिस करवा दे, अगर हम लोग ब्राइन सॉल्यूशन का इलेक्ट्रोलाइसिस करवा दे, then that sodium chloride decomposes to produce NaOH या फिर सोडियम हाइड्रोक्साइड। अगर हम लोग, मैं और एक बार रिपीट करता हूं, अगर हम लोग ब्राइन सॉल्यूशन का इलेक्ट्रोलाइसिस करवा दे, then that sodium chloride decomposes to produce sodium hydroxide या फिर CAUSTIC SODA। पहले प्रोसीड्योर लिख देता हूं, नहीं तो आपको थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है। प्रोसीड्योर या फिर प्रिपरेशन। प्रिपरेशन में हम लोग पहले ही क्या लिखेंगे, prepared by passing electricity through aqueous solution of sodium chloride, उसे हम लोग ब्राइन भी बोलते हैं। Then it decomposes To produce, produce sodium hydroxide या फिर NaOH। अच्छा चलिए अभी हम लोग इसके इलेक्ट्रोलाइसिस में एग्जैक्टली क्या होता है उसको भी एक प्रॉपर इलेक्ट्रोलाइसिस चेंबर ड्रॉ करके समझ लेंगे, जैसे आपके बुक में दिया हुआ है। चलिए ये डेफिनेशन पहले आप जल्दी से लिख लीजिए, आपका आई होप लिखना हो गया होगा। चलिए मैं इसे मिटा देता हूँ। अभी मैं एक इलेक्ट्रोलाइसिस का चेंबर ड्रॉ कर देता हूँ, देख लीजिए अच्छी तरह से। अच्छा चलिए अभी मैं बोलना शुरू कर देता हूँ, देख लीजिए ये है हमारा पूरा इलेक्ट्रोलाइसिस का चेंबर, जहां पर हम लोग ब्राइन सॉल्यूशन का इलेक्ट्रोलाइसिस करवाएंगे। तो फिर देख लीजिए यह है हमारा पॉजिटिव इलेक्ट्रोड, यह है हमारा पॉजिटिव इलेक्ट्रोड या फिर एनोड, यह है हमारा पॉजिटिव इलेक्ट्रोड या फिर anode, and this is our negative electrode या फिर कैथोड। एंड यहां से हम लोग ब्राइन सॉल्यूशन को पास करवाएंगे। मैंने बोला था ये पूरा चेंबर ब्राइन सॉल्यूशन से भरा होगा, तो फिर यहां से हम लोग ब्राइन सॉल्यूशन को पास करवाएंगे। अच्छा, ब्राइन सॉल्यूशन में क्या होता है? मैंने क्या बोला था, ब्राइन किसका सॉल्यूशन है? ब्राइन सोडियम क्लोराइड का सॉल्यूशन है या फिर एक्वस सोडियम क्लोराइड का सॉल्यूशन है। तो फिर हम लोग बोल सकते हैं आसानी से कि ब्राइन सॉल्यूशन में हमारा NaCl प्रेजेंट रहेगा एंड ब्राइन सॉल्यूशन में हमारा H2O प्रेजेंट रहेगा। Brine solution NaCl and H2O का एक सॉल्यूशन है, एक्वस सॉल्यूशन है। चलिए अभी अगर हम इसको आयन में डिवाइड करें, अगर हम सोडियम क्लोराइड को आयन में डिवाइड करें तो हमें क्या क्या मिलेगा? तो हमें मिल जाएगा Na plus and Cl minus, ये हमें दो आयन मिल जाएगा। एंड हम लोग वाटर को, H2O को अगर हम लोग आयनाइज करें या फिर आयन में डिवाइड करें तो हमें मिल जाएगा H plus and OH minus. तो फिर आप लोग अच्छी तरह से देख लीजिए इस चेंबर में कौन से कौन से आयन प्रेजेंट है। ये टोटल जो हमारा इलेक्ट्रोलाइसिस का चेंबर है यहाँ पर कौन से कौन से आयन प्रेजेंट है। यहाँ पर हमारे पास प्रेजेंट है सोडियम या फिर Na plus, Cl minus, H plus and OH minus. ये चारों आयन हमारे पूरे चेंबर में डिस्पर्स रहेगा। ये चारों आयन हमारे पूरे चेंबर में डिस्पर्स रहेगा। यहाँ पर एक मेम्ब्रेन भी प्रेजेंट रहता है।
यहाँ पर ये एक मेम्ब्रेन प्रेजेंट रहता है। अभी बोलिए आप लोग, ये हम सभी को पता है law of attraction, positive negative को अट्रैक्ट करता है, नेगेटिव पॉजिटिव को अट्रैक्ट करता है। तो फिर हमारा जो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड होगा, जो हमारा पॉजिटिव इलेक्ट्रोड एनोड होगा, वो क्या करेगा, सॉल्यूशन में जो भी नेगेटिव आयन है, सॉल्यूशन में जो भी नेगेटिवली चार्ज्ड आयन है, ये एनोड एक्सट्रैक्ट करेगा या फिर एनोड अट्रैक्ट करेगा। हमारे सॉल्यूशन में जो भी नेगेटिवली चार्ज्ड आयन है, ये एनोड पॉजिटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड उसको अट्रैक्ट करेगा। तो फिर हम लोग बोल सकते हैं कि हम लोग बोल सकते हैं जो सॉल्यूशन में नेगेटिवली चार्ज आयन है, मतलब सॉल्यूशन में हमारे पास नेगेटिवली चार्ज क्या है, सी एल माइनस है एंड ओ एच माइनस है। देखिए C L minus and O H minus, ये दोनों हमारा नेगेटिवली चार्ज आयन है, तो फिर ये एनोड की तरफ अट्रैक्टेड होंगे। एंड हमारे सॉल्यूशन में जो पॉजिटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड है या फिर जो पॉजिटिवली चार्ज आयन है, सॉरी जो हमारे पास पॉजिटिवली चार्ज आयन है, मतलब हमारा Na plus and H plus, हमारा Na plus and H plus जो हमारे पास पॉजिटिवली चार्ज आयन है वो नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड मतलब कैथोड की तरफ अट्रैक्टेड होंगे। देख लीजिए Na plus and H plus are attracted towards the negatively charged electrode या फिर कैथोड, the negatively charge electrode या फिर कैथोड की तरफ अट्रैक्टेड होंगे। अभी क्या होगा, हमारे एनोड की तरफ या फिर एनोड के चेंबर की तरफ हमारे क्लोरीन गैस डिस्पर्स्ड होता हुआ मिलेगा। हम देख लेंगे कि हमें हमारा जो एनोड है उसके तरफ जो ओपनिंग है वहां पर क्लोरीन गैस या फिर वहां से क्लोरीन गैस डिस्पर्स्ड हो रहा है, क्लोरीन गैस डिस्पर्स्ड हो रहा है। एंड हमारा जो कैथोड होगा, हमारे पास जो कैथोड होगा वहां से क्या होगा, वहां से हमारा हाइड्रोजन गैस डिस्पर्स्ड होगा, वहां से हमारा हाइड्रोजन गैस डिस्पर्स्ड होगा। आप लोगों को ये और एक बार क्लियर करवा देता हूं, अच्छी तरह से देख लीजिए। जो हमारे पास सॉल्यूशन में नेगेटिवली चार्ज आयन था, मतलब Cl minus and O H minus, वो क्या होगा, वो पॉजिटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड की तरफ अट्रैक्ट होगा। एंड एनोड की तरफ से या फिर एनोड के चेंबर में जो ओपनिंग होगा वहां से हमारा क्लोरीन गैस जो है डिस्पर्स्ड होगा। एंड हमारे पास जो कैथोड था, जो नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड था, वहां पर वो क्या करेगा, वो सॉल्यूशन में जो भी पॉजिटिवली चार्ज आयन है, जो भी पॉजिटिवली चार्ज आयन है उनको अट्रैक्ट करेगा। एंड क्या करेगा, उसके पास जो ओपनिंग होगा, उसके ऊपर जो ओपनिंग होगा वहां से हाइड्रोजन गैस हमारा इमर्स्ड होगा या फिर हाइड्रोजन गैस हमारा रिलीज्ड होगा। अभी क्या होगा, अभी भैया ये एक चेंबर बाकी है, ये एक ओपनिंग बाकी है, यहां पर क्या होगा, यहाँ से हमारा सोडियम हाइड्रोक्साइड, यहाँ से हमारा sodium hydroxide which is mixed with brine release होगा। यहाँ से हमारा sodium hydroxide which is mixed with brine released out हो जाएगा। यहाँ से हो जाएगा NaOH which is mixed with brine, ये रिलीज होगा। यहाँ से हम लोग NaOH को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। फर्दर प्रोसेस से हम लोग यहाँ से NaOH को एक्सट्रैक्ट करेंगे एंड यहाँ से इस चेंबर से हमारा NaOH with which is mixed with brine released हो जाएगा। देखिए NaOH ये हम लोग कहाँ से मिला, मैंने तो ये सारा स्टोरी बोला, यहाँ पर NaOH कहाँ से आ गया अच्छी तरह से देख लीजिए। देखिए हमारे एनोड की तरफ से क्लोरीन गैस इमर्ज हो रहा था एंड हमारे कैथोड की तरफ से हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रहा था। तो फिर जो Na plus ion है, जो हमारा Na plus ion है एंड जो OH माइनस आयन है, भैया वो किधर जाएगा, वो भैया किधर जाएगा, वो एक साथ ये दोनों Na plus and OH minus ion, ये दोनों एक साइड कॉम्बाइन करके हमारा NaOH का फॉर्मेशन करवा देंगे। हमारे इधर जो NaOH का जो फॉर्मेशन हो रहा है ये इसी दोनों आयन के कॉम्बिनेशन से या फिर मिक्सचर होके फॉर्म कर रहा है। अच्छा, तो फिर ये चीज़ जल्दी से आप लोग ड्रॉ कर लीजिए। फिर हम लोग एक साथ में इसका जो क्लोरीन गैस का जो यूजेस है, हाइड्रोजन गैस का जो यूजेस है एंड NaOH का जो यूजेस है उनको भी जान लेंगे। चलिए इसको पहले जल्दी से आप लोग ड्रॉ कर लीजिए। चलिए आई होप अभी तक आप लोगों ने ये सारा चीज़ें ड्रॉ कर लिया होगा। एक सेकेंड यहीं पर लिख देता हूँ, यहीं पर ना मैं एरो दे दे के यूजेस लिख देता हूँ। मैं सोचा था इसको पूरा मिटाऊंगा इसलिए मैं थोड़ा साइड हो गया था, इस यहाँ पर ही एरो दे दे के लिख देता हूँ। अच्छा, क्लोरीन गैस का यूजेस क्या है, क्लोरीन गैस हमें कौन से चीज़ों में यूज़ करेगा या फिर कौन से चीज़ों में हम लोग यूज़ करते हैं। It is use as disinfectant in water, it is use as a disinfectant in water, disinfectant. फिर वाटर प्यूरिफिकेशन में यूज करते हैं, फिर इसको क्लोरीन गैस को वाटर प्यूरिफिकेशन में यूज करते हैं। आप लोग देखेंगे स्विमिंग पूल में ये मैक्सिमम होता है कि स्विमिंग पूल में क्लोरीन मिक्स अप किया जाता है ताकि जो उनका जो उसमें जो इम्प्योरिटीज रहे या फिर कोई भी गंदगी रहे वो साफ हो जाए, इसीलिए उसमें क्लोरीन अक्सर मिक्स किया जाता है स्विमिंग पूल में। अच्छा, फिर हम लोग लिख सकते हैं it is use in making PVC, PVC का जो पाइप्स होता है उसमें भी यूज होता है। फिर it is use in pesticide, use in making pesticide. फिर it is use in making CFC, अच्छा चलिए अभी हम लोग हाइड्रोजन गैस का भी कुछ यूजेस देख लेते हैं। हाइड्रोजन गैस का यूजेस सबसे बड़ा क्या है? Hydrogen gas is often used as a fuel. जो फ्यूचर में जो हाइपर कार या फिर सुपर कार जो तैयार होगा, आप लोगों ने यूट्यूब में कुछ वीडियो ज़रूर देखा होगा। अभी दुबई में या फिर फॉरेन कंट्रीज में ऐसा कुछ कार बनाया जा रहा है, ऐसा कुछ टेक्नोलॉजी कार में इनपुट किया जा रहा है ताकि हाइड्रोजन गैस से या फिर हाइड्रोजन गैस में से फ्यूल के रूप में यूज़ करके वो कार बहुत स्पीड में रन कर सकता है, मतलब उसका कॉम्बर्शन रेट बहुत हाई होता है, इसलिए वो कार भी बहुत स्पीड में रन कर सकता है। इसीलिए आप लोगों ने यूट्यूब में ये वीडियो ज़रूर देखा होगा, कुछ भी कार्स का वीडियो। तो फिर hydrogen gas is often used as fuel. फिर hydrogen gas is used for making ammonia for fertilizers, fertilizers. Then hydrogen is used for making margarine. Margarine क्या है? ये एक बटर की तरफ ही एक चीज़ होता है। टेस्ट कैसा होता है मैंने कभी नहीं खाया इसलिए मैं नहीं बोल सकता, पर ये एग्जैक्टली बटर की तरफ ही एक सब्सटेंस होता है, बटर की तरह ही एक सब्सटेंस होता है। फिर हम लोग सोडियम हाइड्रोक्साइड या फिर NaOH का भी कुछ यूजेस देखेंगे। NaOH का क्या यूज है? NaOH is used for degreasing of metals. NaOH is often used for degreasing of metals. Degreasing of metal. Then it is used for manufacture of soap. Then it is used for manufacture of soap. Then it is also used for manufacture of artificial fibers. Artificial fibers के manufacture में भी हमारा NaOH का यूज होता है। This is used for manufacture of artificial fiber. फिर पेपर इंडस्ट्री में भी हमारा सोडियम हाइड्रोक्साइड का यूजेस रहता है, पेपर इंडस्ट्री। चलिए आप लोग ये आपका पूरा कंप्लीट हो गया यूजेस। मैंने पहले सोडियम हाइड्रोक्साइड का यूजेस बता दिया, फिर हाइड्रोजन गैस का भी यूजेस बता दिया, हाइड्रोजन गैस का क्या यूज हो सकता है। फिर हमने डिस्कस कर लिया अबाउट क्लोरीन गैस का यूजेस। आई होप ये सारा चीजें आपको क्रिस्टल क्लियर वे में क्लियर हो गया होगा, आपको पूरा क्रिस्टल क्लियर वे में कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा, आई होप। चलिए आप लोग इतना पहले जल्दी से लिख लीजिए, जल्दी से लिखिए। चलिए अभी हम लोग हमारे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ मूव ऑन कर लेते हैं, जहां पर हम लोग पढ़ेंगे अबाउट BLEACHING POWDER। हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक में BLEACHING POWDER। तो फिर सभी हेडिंग दे लीजिए BLEACHING POWDER।
BLEACHING POWDER का जो केमिकल नेम होता है वो होता है calcium oxychloride, C A O C L two. Bleaching powder का जो केमिकल नेम होता है वो होता है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड मतलब C A O C L two. चलिए अभी हम लोग इसका प्रोसीड्योर पढ़ लेते हैं कि कैसे हम लोग कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड या फिर BLEACHING POWDER को बनाते हैं। तो फिर BLEACHING POWDER को हम लोग कैसे बनाएंगे? हम लोग जब स्लेक लाइम मतलब C A O H whole two dried slaked lime में से क्लोरीन गैस को पास करवाएंगे। हम लोग जब dried slaked lime, slaked lime क्या है? स्लेक लाइम है C A O H whole two. अच्छा, हम लोग ड्राइड स्लेक लाइम में से जब क्लोरीन गैस को पास करवाएंगे तब हमें मिल जाएगा BLEACHING POWDER या फिर कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। चलिए रिएक्शन लिख लेते हैं। अगर हम लोग या फिर पहले लिख लेते हैं obtained by passing chlorine gas from dried slaked lime, that is CaOH whole 2, on passing chlorine gas from dried slaked lime. अगर केमिकल फॉर्मूला हमें लिखना हो या फिर केमिकल रिएक्शन हमें लिखना हो तो फिर हम लोग लिख सकते हैं CaOH whole 2 plus Cl2 gaseous form में, ये हमें देगा CaOCl2 plus water. ये हमारा हो गया BLEACHING POWDER, ये हमारा हो गया BLEACHING POWDER. चलिए अभी हम BLEACHING POWDER का कुछ यूजेस भी जान लेते हैं। अभी हम लोग BLEACHING POWDER का कुछ यूजेस भी पढ़ेंगे। देखिए BLEACHING POWDER के नाम में ही क्या है, BLEACHING POWDER के नाम में ब्लीच है। ब्लीच मतलब क्या है? ब्लीच मतलब कोई भी कलर या फिर कोई भी सब्सटेंस को फेड कर देगा। कोई भी एक पर्टिकुलर कलर या फिर कोई भी एक पर्टिकुलर सब्सटेंस है उसको फेड कर देगा। ब्लीचिंग, ब्लीच वर्ड का मतलब यही स्टैंड आउट करता है। तो फिर हम लोग यूज में पहले ही लिख सकते हैं it is use for bleaching cotton and linen in the textile industry. It is use for bleaching cotton and linen in textile industry. For bleaching cotton and linen in textile industry. फिर it is use for bleaching, एक सेकेंड ऐसा एक एरो दे देता हूँ। It is use for bleaching wood pulp in the paper industry. Then it is also used for bleaching washed cloth. It is also used for bleaching of washed cloth in the laundry. फिर एक सेकेंड, ये डी ए आर वाई होगा, कोई स्पेलिंग में मिस्टेक हो गया होगा तो फिर देख लेंगे, मैं थोड़ा स्पेलिंग लॉन्ड्री का स्पेलिंग थोड़ा क्लियर नहीं हूँ। अच्छा, फिर जो हमारा BLEACHING POWDER है, जो हमारा BLEACHING POWDER है it is a good oxidising agent. Bleaching powder is a good oxidising agent. तो फिर bleaching powder is also use as a oxidising agent in the chemical industry. Oxidising agent in chemical industry. It is used as a oxidizing agent in the chemical industry. फिर bleaching powder is also used in, also used as a disinfectant in water. Bleaching powder is also used as a disinfectant in water. चलिए, ये हो गया आपका complete uses of bleaching powder. यहाँ पर आपका BLEACHING POWDER भी यूज होता है, मतलब कंप्लीट हो जाता है। चलिए आप लोग इसको पहले अभी जल्दी से लिख लीजिए, इसको आप लोग पहले जल्दी से नोट डाउन कर लीजिए। चलिए, आई होप अभी तक आप सभी लोगों ने ये सारा चीज़ें नोट डाउन कर लिए होंगे and I hope all of you have taken the notes of today's lecture. मैंने आज आपको जो भी कुछ पढ़ाया about COMMON SALT, about sodium hydroxide and about bleaching powder, आप सभी लोगों को सारा कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर वे से समझ आ गया होगा, आई होप सो। एंड फिर भी अगर आपको ज़रा सा भी दिक्कत हुआ होगा समझने में एंड मेरा ये एक्सीलेंट सा हैंड राइटिंग समझने में आपको ज़रा सा भी दिक्कत हुआ होगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर इन्फॉर्म करें। मैं आपका पर्टिकुलर डाउट, हाँ हाँ तुम्हारा पर्टिकुलर डाउट नेक्स्ट वीडियो का जो लास्ट सेक्शन होगा वहां पर कवर कर दूंगा। And thanks for attending my lecture.